आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। आइए जानते हैं कि होली कब मनाएँ और कब मनाई जाती है, इसका शुभ मुहूर्त क्या है। होली फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है और होलिका दहन की जो तिथि है 2022 में वो 17 मार्च को है। होलिका दहन शुभ मुहूर्त 17 मार्च को नौ बजकर बीस मिनट से रात दस बजकर इकतीस मिनट तक है। होलिका दहन की अवधि लगभग एक घंटा दस मिनट और होली मनाई जाएगी खेलने वाली 18 मार्च को। होलिका दहन की तैयारी कई दिनों पहले से करते हैं और उस जगह पर लकड़ियाँ, उपले आदि एकत्रित किया जाता है। फिर होलिका दहन के शुभ मुहूर्त पर विधिवत रूप से पूजन करते हुए होलिका में आग लगाई जाती है। होलिका होली जो है ये हुड़दंग का त्यौहार नहीं है, ये असत्य पर सत्य की विजय का त्यौहार है। एक पारंपरिक, एक धर्म, एक सत्य का त्यौहार है और जिससे हमारे जीवन में सत्य बना रहे और जिसके जीवन में सत्य है खुशियाँ भी उसी के जीवन में आती हैं। कथा के अनुसार दानवराज हिरण्यकश्यपु ने जब देखा कि उसका पुत्र प्रहलाद विष्णु भगवान के अतिरिक्त किसी का पूजन नहीं करता तो वो क्रोधित हो गया, अपने को भगवान मानता था। बहुत प्रकार से मारने की कोशिश की प्रहलाद को, जब ना मार पाया तो अपनी बहन होलिका को आदेश दिया कि प्रहलाद को गोद में लेकर अग्नि में बैठ जाएं, क्योंकि उसे वरदान प्राप्त था कि उसका अग्नि कुछ नहीं कर सकते। और इसके विपरीत हुआ, क्योंकि वो भगवान का भजन करते थे प्रहलाद, होलिका जल करके राख हो गई, भक्त प्रहलाद का एक बाल भी नहीं जला। और इसी के लिए होलिका दहन का विधान है। और जब भी होलिका दहन किया जाता है तो भगवान के इसी रूप का ध्यान करना चाहिए, जिससे भगवान अपने भक्तों पर कृपा बनाएं। 17 मार्च को होलिका दहन के दिन भद्रा का योग दोपहर तकरीबन डेढ़ बजे से लेकर के रात एक बजे तक रहेगा। इस कारण से गोली गोधूल बेला के समय भद्रा का प्रभाव होने के कारण होलिका दहन नहीं किया जा सकेगा। इसलिए अगले दिन सुबह पूर्णिमा तिथि होने के मध्यरात्रि के बाद यानी रात एक बजे के बाद होली चलाने का मुहूर्त है। और जो होली खेली जाएगी वो 18 तारीख को फाल्गुन पूर्णिमा रहेगी। और इसके काशी के जो विद्वान हैं उनके अनुसार 17 मार्च को दोपहर करीब डेढ़ बजकर शुरू होगी, अगले दोपहर लगभग बारह बजकर चालीस मिनट तक रहेगी। 18 तारीख को उदयाकाल तिथि में फाल्गुन पूर्णिमा भी रहेगी। इसी तिथि में होली यानी कि 18 तारीख को खेली जाएगी। स्नान दान पूजा पाठ के लिए ये शुभ रहेगा, इसलिए संत सन्यासी अन्य श्रद्धालु शुक्रवार को तीर्थ स्नान भी करेंगे। और होली के दिन आप जब भी जाएं तो अपने पास से कुछ लेकर के अन्न इत्यादि जाएं, उसमें समर्पित करें। और अगले दिन सुबह वहाँ से राख लेकर के आएँ और अपने मस्तक पर लगाएँ, प्रणाम करें, भगवान के रूप का ध्यान करें और इस तरह से भगवान आपके जीवन में खुशी बनाए रखेंगे। तो ये थी छोटी सी जानकारी। आप सभी को होली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं।